श्री गनेश आय नमो नमह, मित्रो अनोखा संगम पंचांग में आपका हारदिक स्वागत हैं, आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विशे में, आज के पंचांग में तिथी, वार, नक्षत्र, योग और करण की विस्तरिती जानकरी के साथ, आज का शुब समय अभिजीत महुरत, आशुब समय राहुकाल, आज के दिन और रात का चोगडिया और आने वाले दिनों के व्रत और तहारों के बारे में, पूरी पूरी जानकरी मिलती हैं, आये जानते हैं आज का शुब पंचांग पंचांग से पहले आज का सुविचार, जीवन में दो प्रकार के विक्ति ऐसा फ़ल होते हैं, एक वे जो सोचते हैं पर करते नहीं और दूसरे वे जो करते हैं पर सोच कर नहीं करते आज की तारीख 25 नवंबर 2020, आज का वार बुधवार आज कार्तिक महा के शुकल पक्ष की एकारशी पांच बचकर दस मिनट अगले दिन सुबह तक रहेगी, इसके बाद द्वाद शीतिती प्रारंब हो जाएगी 25 नवंबर 2020, इसके सूरे वद्य का समय रहेगा 6 बचकर 52 मिनट सुबह, सूरेस्त का समय होगा 5 बचकर 24 मिनट शाम को चंद्रवद्य का समय रहेगा 2 बचकर 45 मिनट दोपहर को, और चंद्रास्त का समय 3 बचकर 7 मिनट अगले दिन सुबह तक रहेगा आज का नक्षत्र उत्तर भादरपद च्छा पचकर 21 मिनट शाम तक है इसके बाद रेवती नक्षत्र प्रारंब हो जाएगा आए जानते हैं उत्तर भादरपद नक्षत्र में जन्मे विक्तियों के विक्तितों के बारे में जन्मे विक्तियों के नामक्षर दू, थै, जै और न्याशे शुरू होती हैं वे लोग उत्तर भादरपद नक्षत्र के माने जाते हैं इनकी राशी होती है मीन, राशी स्वामीन का गुरू, नक्षत्र देवता अहिर बुधन्य, गण की बात करें तो मनुष्य गण से मेन राशी में है, आज का पहला करना वणिज तीन बज कर चोवन मिनट शाम तक रहेगा, आज का दूसरा करना विष्टी पांच बच कर दस मिनट अगले दिन सुभह तक रहने वाला है, इसके बाद बव करना प्रारंब हो जाएगा, आज का योग सिध्धी पुरी रात्री तक रहने वाला है, दिशाशुल की बात करें तो आज उत्तर दिशा में दिशाशुल है, आज जानते हैं सिध्धी योग के बारे में, किसी भी प्रकार की सिध्धी प्राप्त करने प्रभु का नाम जपने के लिए यह योग बहुत ही उत्तम है, इस योग में जो भी कारे शुरू के जाएगा वैसिद्ध होगा अर्थात सफल अवश्य होगा कुछ अन्य विद्वारों के अनुसार यदि आप सिध्योग में पैदा हुए हैं तो आप भोतिक संपती में रूची रखते हैं सिध्योग में जनम से आप महान और कोशल तार रखते हैं और धन प्राप् करने की संभावना रहती है आज का शुब समय आज का विजय मुहुरत एक बचकर त्रेपर मिनट दोपहर से दो बचकर चतिस मिनट दोपहर तक रहेगा ब्रह्म मुरत का समय पांच बचकर चार मिनट सुबह से पांच बचकर अठावन मिनट सुबह तक रहेगा आज अभी बचकर 69 मिनट से दो बचकर 46 मिनट दपहर तक अम्रत काली योग रहेगा। को आज के ऐशुब समय में आज का रहु काल बारा बचकर आठ मिनट दपहर से एक बचकर 27 मिनट दपहर तक रहने वाला है। यमगन काल का समय आठ बचकर ग्यारा मिनट सुबह से नो बचकर तीस मिनट सुबह तक रहेगा आने वाली कुछ महत पुर्णतितियां इस पर का रहेंगी 25 नुवंबर को देव उठनी एकादशी और भिशम पंचक लागू हो जाएंगी 26 नुवंबर को वैशनव देव उठन नेकादशी तुलसी विवहा और योगेश्वर द्वादशी होगी 25 नुवंबर 2020 के दिन का जोगडिया इस पर का रहेगा लाप समय च्छा बचकर एक्क्यावन मिनट सुबह से आठ बचकर दस मिनट तक अमरत काल का समय आठ बचकर दस मिनट सुबह से नो बचकर उनतिस मि दोपहर तक चर समय अर्थात समाने समय दो बचकर चालीस मिनट से चार बचकर पांच मिनट तक रहेगा लाप समय चार बचकर पांच मिनट से पांच बचकर चोबिस मिनट शाम तक रहने वाला है आज रात के चोगडिया में शुब समय साथ बचकर पांच मिनट शाम से ध्यरात्री तक रहेगा लाब का समय तीन बच कर 28 मिनट अगले दिन सुबह से पांच बच कर 10 मिनट अगले दिन सुबह तक रहेगा मित्रो ये था आज का शुबह पंचांग आज बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नए अपडेट नए वीडियो के साथ तब तक देखते रहें अनुखा संग्रम का चैनल और इसे जादा से जादा सब्सक्राइब करें शेयर करें कमेंट करें लाइक करें वीडियो में अंत तक बन रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद